पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस कमपनी पर मनी लॉंडरिंग जैसे गहन आरोग इस देश के बैंकिंग रेगुलेटर रिजर्व बैंक ओफ इंडिया ने लगाए हैं, वो किस तरह से खुला घूम रहा था और प्रधान मंतरी उसका प्रचार, प्रसार और पैरवी क्यों कर रहे थे, आज ये सवाल उठना भी जरूरी है और इसका जवाब भी आना जरूरी है, एक बहुत एहम मुद्दे पर आपसे चर्चा करनी है, लेकिन उसके पहले कुछ तस्वीरे साजा कर लेते हैं, एक ये सेलफी देखिए, उसके बाद एक ये दूसरी सेलफी देखिए फिर एक तीसरी सेलफी देखिए, एक चौथी भी लेकर आई हो, इन सेलफियों को देखने के बाद आपको कुछ और दिखाऊंगे, 10 नवंबर 2016 को इस देखिए के तमाम अख़बारों में, अगर आप थोड़ा जूम इन कर पाएं, तो फ्रंट पेज पर, कवर पेज पर 10 नवंबर 2016 नोट बंदी के दो दिन बाद, एक बड़ा सा विग्यापन कवर पेज पर छपा था, और आप लोग तो प्रबुद मीडिया के साथ ही, आप जानते हैं कि कवर पेज कितना महेंगा होता है, लेकिन ये कवर पेज का विग्यापन छपा था, जिस पर मोधी जी को मजबूत निरने, नोट बंदी जैसे मजबूत निरने को लेने के लिए साधुवाद किया गया था, पेटियम ने छापा था, ये वही पेटियम है, जो नरेंद्र मोधी जी की उपर एक पिक्चर बनी है, थोड़ी घटिया सी पिक्चर थी, कोई बात नहीं, उस पर 15% का कैश बैक देता है, 200 रुपए कैश बैक, जिसका जिक्र प्रधान मंत्री उत्तुरा खंड की अपनी रैली में करते हैं, तो ये सारी सेलफी में जो व्यक्ति आपको दिख रहा है, तमाम विडियो हैं, उचल कूद करते हुए, डांस करते हुए, खुश होते हुए, ये विडियो विजय शेकर शर्मा के हैं, जो पेटियम के सीओ है, जो पेटियम के संस्थापक है, फाउंडर है, और इस तरह का स खुशिया देने का काम किया है, आप ये सोचिए कि जिस नोट बंदी ने अर्थ विवस्था को अधिया दिया, जिस नोट बंदी ने हजारों लाखों MSMEs बंद कर दिये, लोगों को बेरोजगार कर दिया, उस नोट बंदी को साल दर साल अपने लिए सबसे शुब दिन मान काम करने वाले व्यक्ति विजशेखर शर्मा है, उन्होंने अपनी कमपनी का IPO भी 8 नवंबर को ही किया था 2021 को, खेर, परशान करने वाली बात ये है कि इस व्यक्ति और इसकी कमपनी के खिलाफ, मनी लॉंडरिंग जैसे गंभीर आकशेप लगे हैं, और गंभीर आरोप नहीं लगाएं, यह इस देश के भारतिये रिजर्व बैंक ने लगाए हैं, और उन अनियम इतताओं के चलते, उनके पेटियम पेमेंट बैंक को प्रतिबंधित कर दिया गया है, पूरी तरह से बंद कर दिया गया है, ना वो टॉप अप कर सकते हैं, ना वो कुछ क्रह कर स लगते हैं पैसा, उन तीस फरवरी से पेटियम पेमेंट बैंक पूरी तरह बंद हो जाएगा, आपकी जानकारी के लिए सारी कारवाई आर बी आई ने अपने अधिनियम 351 के तहत की है, तो यह वो व्यक्ति है जो प्रधान मंत्री के बेहत करीबी हैं, यह वो व्यक्ति है जिनके बारे में प्रधान मंत्री अपनी चुनावी रैली में जिक्र करते हैं, तमाम सेलफी खिचाते हैं, आप सब जानते हैं प्रधान मंत्री की तस्वीर को अगर आप किसी अख़बार में इस्तिमाल करते हैं, विज्यापन के लिए तो आपको PMO की संस्तुती चाहिए ह होती है तो यह बहुत करीब हैं प्रधान मंतरी के बहुत चहेते हैं बहुत लाडले हैं और अब यह मनी लॉंडरिंग जैसे आक्षेपों से घिरे हुआ हैं और ऐसा नहीं है कि यह गाज एक दम से गिर गई है क्योंकि अगर खबर देखियो और रिपोर्ट जो आप ही लोग लगा रहे हैं उनके मुदाबिक 2017 में लाइसेंस मिलने के एक साल के अंदर गंभीर घपले शुरू हो गए थे और आर्बियाई ने बार बार दंडित करने का भी काम किया कभी जमा करताओं पर रोक लगी कभी जुर्माना लगा छेचे करोड रुपए का तमाम चीजे हुई लेकिर उस दौरान भी उसके बावजूद भी प्रधान मंत्री इनकी पैरवी करते रहे इनका प्रचार प्रसार करते रहे कुछ बातें जिन पर इनको यह सजा सुनाई गई है उसका उलेक कर देती हूँ खबरों के मुताबिक RBI ने 35 करोड पेमेंट बैंक के जो वालेट थे उसका निरीक्षण किया उसमें से 31 करोड 35 करोड का निरीक्षण किया 31 करोड निश्क्रिये पाए गए पैन काड एक एक पैन काड हजारों नंबरों से जुड़ा पाया गया लाखों खातों का KYC नहीं ह हुआ था मनी लॉंडरिंग की संभावनाएं इसी से उजागर हुई बैंक द्वारा लगातार जूठी अनुपालन रिपोर्ट देती जाए गई और जो ग्रूप 197 कंपनी का नाम है लेकिन पेटियम की जो ग्रूप कंपनीज है उसमें आपस में जो घपला था उसके चलते आर्बियाई ने ये बड़ा कदम उठाया यहाँ पर दो चीजों की बात करनी जरूरी है क्योंकि पेटियम पर पहले भी अपने डेटा को भारतिये जनता पार्ट पर भी गहन चिंता जताई है और यह भी सामने आता है कि इस चिंता के बावजूद ना शीष अधिकारियों का तबादला हुआ ना उनके खिलाफ कोई कदम उठाया गया और कंपनी ने बिजनिस बनाने के जनून में लगातार नियमों का उलंगन किया और हर तरह के कानून क को ताक पे रखा शायद वह कहावत है हमारी तरफ कहते हैं जब संया भै कोतवाल तो डर काहे का मोदी जी साथ में हैं उनके साथ सिल्फी खिच रही है वो प्रचार प्रसार आपका इलेक्शन राली में कर रहे हैं तो डरने की क्या बात है लोगों को कहर एक और चिंता जो और बियाई ने जताई वह पेग्मेंट बैंक की शेर होल्डिंग को लेकर है करीब 49 प्रतिशद हिस्सेदारी पेटियम कंपनी की थी जिसे लोग 197 कम्यूनिकेशन के नाम से जानते हैं लेकिन 50 प्रतिशद हिस्सेदारी इस बैंक की सिर्फ और सिर्फ एक व्यक्ति विजश चाहिए वो कर सकता था अंत में आर्बाई की कारवाई की एक बड़ी वज़े और यह बहुत चिंता का विशह यह भी था कि चीनी निवेश भर-भर के चीन की कंपनी का निवेश भर-भर के पेटियम में था पहले अलीबाबा और उसके बाद भी जो एंट ग्रूप है चाइना का उसके पास करीब 10% साजेदारी आज भी है और संभावनाए हैं कि डेटा की साजेदारी उस कंपनी के साथ की गई तो अंत में कुछ बड़े सवाल खड़े हो जाते हैं कुछ बड़े गंभीर मुद्दे खड़े हो जाते हैं जिसको उठाना जरूरी है क्या मोदी जी के मधुर संबंधों के चलते उद्योगपती कानून को ताक पर रखकर काम कर रहे हैं इतने सारे उलंगनों के बावजूद भी पेटियम पेमेंट बैंक को इतनी लंबी धील क्यों दी गई 2017 से ही अन्यमित ताहिश रो गई थी 7 साल तक इतनी लंबी धील क्यों दी गई मनी लॉंडरिंग जैसे गंभी राक्षेप लगे हैं एन्फोर्समेंट डिरेक्टरेट उसके बारे में क्या कर रहा है एडी कौन सी नीद सो रहा है पेटियम को लेकर यह ज़रूर पढ़ना चाहिए पेटियम ने बीजेपी भारतिय जनता पार्टी और पीम केर्स फंड को कितना चंदा दिया और क्या उस चंदे की बदौलत वो आर्श तक बचा रहा है पहले अडानी और अब ये बार बार जो मोदी जी के लाडले है उनके खिलाफ एजेंसिया शितिल क्यूं पढ़ जाती है यह अपने आप में एक बड़ा सवाल है और अंत में दो सवाल जरूरी है ED के 95 प्रतिशत केसेज विपक्ष के लोगों के खिलाफ है क्या ED से संतुष्ट है और Paytium का तमाम ट्रांजाक्शन में लेन देन है 10 करोड से जादा तो Paytium की भोगता है क्या ये डेटा भारतिय जनता पार्टी के साथ शेर हो रहा है सरकार की दी हुई जानकारी के मुताबिक वित्यवर्ष 2023 में करीब 137 लाक करोड का डिजिटल पेइमन्ट हुआ जिसमें Paytium का अच्छा खासा शेर है क्या ये दावे के साथ कहा जा सकता है कि ये डेटा गोपनिये है ये डेटा सुरक्षित है या इसकी ब्रीच हुई है ये बहुत सारे प्रश्ण है Paytium का स्टॉक लगातार गिर रहा है Minority shareholders इससे आहत है पर सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस company पर money laundering जैसे गहन आरोप इस देश के banking regulator Reserve Bank of India ने लगाए है वो किस तरह से खुला घूम रहा था और प्रधान मंत्री उसका प्रचार प्रसार और पहरवी क्यों कर रहे थे आज ये सवाल उठना भी जरूरी है और इसका जवाब भी आना जरूरी है